वेन आरजुन औड पुलीस फाइंड आउट द रीजन प्रनिशास टे तराथ दम आरजुन ये जानने के लिए और सवाल करने के लिए आमन के पास जाता है पर आमन वहाँ से भाग चुका है यह जानने पर आरजुन अदित्य पर शक्क करने लगता है और पुलीस को आमन और काश्वी के पास ना रहे और वो evidence के बिना सिर्फ शक होने पर तुम यह कर रहे हो। काश्वी reveals her identity to the police and ask Arjun to stay away from this case. पुलिस अधित्य को बिना आरेष्ट किये, घर पर ही अधित्य से push touch करती है। काश्वी अधित्य के साथ है और आमन पुलिस से भाग चुका है यह जानकर Arjun काश्वी के फिक्र करने लगता है। And when काश्वी opens the gift box, the gift explodes in front of काश्वी। जब आरजुन वापस घर लटता है, seeing Mahima welcoming him with the family, आरजुन गुसा हो जाता है और माहिमा से सवल करता है कि वो यहाँ माहिमा से अलग होना चाहता है। और माहिमा यहाँ family और सभी को गुला कर anniversary party मना रही है। जब आरजुन करून के लिए ready होकर सबसे मिलता है और यह दिखाता है कि वो उसके wife के साथ खुश है। लेटर काश्वी और अधित्य इंटर देर और अर्जुन फिल्स वेरी जेले सींग तेम टूगेदर। तब अर्जुन अधित्य को यानि कि निश्या के खुणी को साथ सामने देख कर कहता है कि अधित्य तुम यहाँ के से। माइमा टेल्स अर्जुन देट शी हाज इन्वाइटेड काश्वी और अधित्य तुदेर अनिवर्सरी पार्टी। अर्जुन भार-बार करूं के लिए माइमा से ब्लैक मेल होने लगता है। उसमें काश्वी को यकिन हो जाता है कि अर्जुन माइमा के साथ खुश नहीं है और अर्जुन सिर्प उसके तरब देख रहा है। उसमें अरजुन अदित्य और काश्वी को इतने करिद देखकर बहुत गुसा हो जाता है और अरजुन के दिल में काश्वी के साथ डांस करने का खयाल आता है वेल इन्द स्टार प्लस सीरियल ये है चाते अरजुन को जब पता चलता है कि निशा की मौत दम गुटने की वज़े से कुई ये तो पुलिस ये मानती है कि एक मर्डर है और अरजुन केसे भी काश्वी को अधित्य के फैमिली से बचाने के लिए अधित्य और अमन को अरेश हुआ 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 है